नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल Swats Passion पे वेलकम है। आज जिस वीडियो को मैं लेके आई हूं वो अभी आ, हाल में, मतलब इस वर्ष 2024-25 एकेडमिक सेशन में बीएचयू ने एनईपी लॉन्च किया, मतलब एनईपी के थ्रू अब हमारे यहाँ कैरिकुलम डिसाइड होने लगा है, जिसमें कि वैक के एक पेपर में बीए फर्स्ट ईयर के बच्चों को इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट स्टडीज पढ़ना है, एनवायरमेंटल स्टडीज पढ़ना है। तो उसी से रिलेटेड मैं अब आपको वीडियो इधर बीच दूंगी, फिर बाकी फिर जो मैं सीयूईटी के प्रिपरेशन में आपको दे रही थी मैं वो भी बीच बीच में प्रोवाइड करूंगी। तो इसमें आपको पूरा एनवायरमेंटल साइंस पढ़ना है, तो इसी से रिलेटेड ये वीडियोस आपके पास मैं लेकर के आ रही हूँ। सबसे पहले आपको ये जानना है कि जो एनवायरमेंटल स्टडीज हम पढ़ते हैं, बेसिकली जो एनवायरमेंट की पढ़ाई है वो दो हिस्सों में बटी हुई है, एक है एनवायरमेंटल स्टडीज एंड एक है एनवायरमेंटल साइंस। एनवायरमेंटल साइंस में बेसिकली जब हम बॉटनी, केमिस्ट्री, फिजिक्स इन सब के अंदर जब हम अपने एनवायरमेंट के बारे में पढ़ते हैं, उनके कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ते हैं, तो ये एनवायरमेंटल साइंस कहलाता है। जब हम उसे फिलोसफी में, पॉलिटिकल साइंस में, इकोनॉमिक्स में, सोशियोलॉजी में जब हम एनवायरमेंट के अलग-अलग एलिमेंट्स को पढ़ते हैं या उनसे कंसर्न इश्यूज को जब हम पढ़ते हैं, तो वो पूरा एनवायरमेंटल स्टडीज में चीजें आती हैं। तो बेसिकली हम लोग के जो कैरिकुलम में डिसाइडेड है वो एनवायरमेंटल साइंस करके है, बट हम एनवायरमेंटल स्टडीज से रिलेटेड चीजों को ही पढ़ेंगे जो पूरा आपके सिलेबस में डिसाइडेड है। तो मैं वन बाय वन करके टॉपिक उठाऊंगी और आपको डील करूंगी। सबसे पहले जो टॉपिक है पहला वो है, उसमें है मैन इन्वायरमेंट रिलेशनशिप। तो मैन इन्वायरमेंट रिलेशनशिप पे मैंने बहुत पहले ही एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मैं अप्रोचेस के थ्रू मैन इन्वायरमेंट रिलेशनशिप को मैंने पूरा डील किया है, आप उस वीडियो को जरूर देखिए। और यहाँ पर जो टॉपिक है वो है man environment relationship Neolithic era के फोकस में। तो मैं इसका वीडियो एक सेपरेट अलग करती, करके मैं आपको दूंगी। सबसे पहले इस टॉपिक को आज मैं शुरू कर रही हूँ, जो बेस है आपका वो है environmentalism. ओके, तो आज हम इसको समझने की कोशिश करते हैं कि व्हाट इज environmentalism और इसमें आ, किस जो थिंकर है उनका बहुत ज्यादा काम है, इसको भी हमने हमें देखना है। तो सबसे पहले समझते हैं कि environmentalism क्या है। तो environmentalism is a social and political movement. याद रखिएगा, जब भी हम इसको कनेक्ट करेंगे तो ये एक सोशल एंड पॉलिटिकल मूवमेंट है जो किस चीज पे फोकस करता है, ये फोकस करता है कि हम किस तरह से अपने नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर सके और उसको इम्प्रूव कर सके। और इसका माध्यम क्या होगा प्रोटेक्शन का, इम्प्रूवमेंट का, through conservation, sustainable practices And advocating for policies that mitigate harm to the ecosystem. मतलब कि हम संरक्षण के माध्यम से, सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस के माध्यम से, मतलब हम अपने डे टू डे लाइफ में या ह्यूज लेवल पे हम क्या ऐसी प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की ओर इशारा करती हों, और साथ में इन पॉलिसीज को फ्रेम करें जो कि कम से कम इकोसिस्टम को हार्म पहुंचाए। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट environmentalism का है, जो कि एक मूवमेंट चला, एक सोशल एंड पॉलिटिकल मूवमेंट चला, जो फोकस करता है protection and improvement of natural resources. Okay, It is rooted in the recognition of the interconnectedness between human well-being and the health of environment. मतलब कुल मिला के हमें यही पढ़ना है कि ह्यूमन का एनवायरनमेंट से क्या कनेक्शन है और एनवायरनमेंट का ह्यूमन से क्या कनेक्शन है। मींस कि ह्यूमन बींग्स के किन प्रैक्टिसेस से एनवायरनमेंट पे खतरा आ रहा है और एनवायरनमेंट में जो चेंजेस आ रही हैं उससे ह्यूमन बींग्स को क्या प्रॉब्लम आ रही है। आ, यही पूरा हमें समझना होता है एनवायरनमेंट के पेपर में। बेसिकली जो हमारा सोशल एनवायरनमेंट का एस्पेक्ट होता है, दैट इज एनवायरमेंटल स्टडीज का जो एस्पेक्ट होता है। ओके, अब क्या कोर, अ, की एस्पेक्ट्स है environmentalism का, कोर ऑब्जेक्टिव क्या है? कोर ऑब्जेक्टिव है कि प्रिजर्व बायोडाइवर्सिटी एंड इकोसिस्टम। हम किस तरह से अपनी बायोडाइवर्सिटी को, बायोडाइवर्सिटी मींस कि जो डिफरेंट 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 स्पीशीज है हमारे वर्ल्ड में, हमारे इकोसिस्टम में, वो स्पीशीज कैसे बनी रहे हमारे यहाँ, क्योंकि आपको पता है कि हर दिन बहुत सारे स्पीशीज एक्सटिंक्ट करती चली जा रही हैं। और साथ में promote sustainable development to balance economic growth and environmental health. और आजकल तो सबसे ज्यादा बात हो रही है सस्टेनेबल डेवलपमेंट की। अ, इस कॉन्सेप्ट को भी मैं सेपरेटली आपको बताऊंगी, बट सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे बहुत ज्यादा बात हो रही है क्योंकि हमारे रिसोर्सेज जो हैं वो कम होते जा रहे हैं। किस तरह से हम रिसोर्सेज को आज प्रयोग करें और उन रिसोर्सेज को आगे की जनरेशन के लिए सेव करके रख सके, because resources is very limited है ना, और उसके यूसेजेस बढ़ते जा रहे हैं। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का पे जो फोकस का बात होता है वो भी environmentalism करता है। And address environmental degradation including pollutions, deforestations and climate change. जो भी ऐसे environmental degradation की चीजें हो रही हैं, आप जान ही रहे हैं कि पोल्यूशन बढ़ते जा रहा है, डिफॉरेस्टेशन मतलब जंगलों की कटाई, पेड़ों की कमी, वाटर डिप्लीशन, Desertification, climate change, global warming, ऐसे जो मुद्दे हैं वो बहुत तेजी से हमारे सामने आ रहे हैं, तो इनको एड्रेस करने की बात भी environmentalism करता है। ओके, फिलोसॉफिकल बेसिस देखा जाए तो environmental ethics emphasize the intrinsic value of nature beyond its utility to humans. आपका एक टॉपिक एनवायरमेंटल एथिक्स पे भी है, तो मेनली environmentalism जो है वो एनवायरमेंटल एथिक्स पे भी बात करता है, साथ में इकोसेंट्रिज्म की, की एडवोकेसी करता है। इकोसेंट्रिज्म मतलब कि हम इकोसिस्टम को कोर में रख करके बाकी चीजों को, नेचर में को, नेचर को कोर में रख करके बाकी चीजों को हम प्लान आउट करें, दैट इज इकोसेंट्रिज्म। तो ecocentrism advocates for the rights of living organism and ecosystems, challenging human centred anthropocentrism. दो वर्ड है, एक एंथ्रोपोसेंट्रिज्म है, एक इकोसेंट्रिज्म है। एंथ्रोपोसेंट्रिज्म मीन्स कि जब हम ह्यूमन सेंट्रिक बात करते हैं, तो अब समय चला गया ह्यूमन सेंट्रिक बातों, बात करने का, हमें इकोसेंट्रिक बात करनी होगी। और इकोसेंट्रिज्म तो हमेशा से ही हमारे एंशिएंट टेक्स्ट में भी रहा है कि किस तरह से हम नेचर को अपने केंद्र में रख करके बात करें। मतलब ये देखा जाता है इकोसेंट्रिज्म में कि हर लिविंग ऑर्गेनिज्म को जीवन जीने का अधिकार है, न कि सिर्फ ह्यूमन बींग्स को। ओके, नेक्स्ट हिस्टोरिकल इवोल्यूशंस अगर देखा जाए तो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशंस, फिर नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज का era, global initiative, industrial revolutions में concern about industrializations impact on nature. Nineteen sixteen sixties और सेवेंटीज का एरा देखा जाए तो मॉडर्न environmentalism गेन्स मूवमेंट। अब जब, आ, मतलब कि हर समय हम environmentalism मतलब कि, अ, social and political movement that protects, that focused on protecting and improving natural environment, that is called environmentalism. तो environmentalism शुरू से ही इस पे बात हो रही है। जब मैं आपको rise and development of environmental ethics and environmentalism बत-, पढ़ाऊंगी तो उसमें आप देखिएगा कि, अ, हमारे इंडियन टेक्स्ट जो हैं, जो ऋग्वेद है, मतलब जो वेदास हैं, उपनिषद हैं, पुराण हैं, इन सबों में भी ये बातें कही गई हैं कि हमें अपने नेचर, अ, को इम्पोर्टेंस देना है, नेचर जो है वो प्राइमरी है, ये सारी चीजें। तो इसकी, इसका अगर हिस्टोरिकल इवोल्यूशन देखा जाए ना तो वो बहुत ज्यादा पुराना है। और ग्लोबल इनिशिएटिव्स भी लिया जा रहा है, मतलब आप देख रहे हैं कि एनवायरमेंटल कंसर्न बहुत सारे सबमिट हो रहे हैं। अर्थ डे हम नाइनटीन सेवेंटीज से सेलिब्रेट करना शुरू कर दिए, साथ में Paris climate change, Kyoto protocol, इन सब जैसे लगातार जो सबमिट होते हैं एनुअल सबमिट, उसमें भी हम एनवायरमेंट कंसर्न ही होकर के बात करते हैं।
अगर environmentalism के हम Forms को देखें कि क्या कि दो तीन Forms बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला जो है वो कंजर्वेशनिज्म है। कंजर्वेशनिज्म मतलब focuses on preserving natural resources for future generation. Deep ecology क्या कहलाता है? Advocates for the fundamental shift in the human nature relationship. Deep ecology मतलब कि जो ह्यूमन ह्यूमन और नेचर का जो कोरिलेशन है वो किस तरह से बदल रहा है, ये डीप इकोलॉजी वाले, मतलब डीप इकोलॉजी से रिलेटेड बातें होती हैं। एंड पॉलिटिकल environmentalism क्या है कि involves lobbying for environmental laws and policies such as renewable energy adoptions and carbon footprints reduction. मतलब पॉलिटिकल environmentalism मतलब जो भी लॉज और पॉलिसीज बन रहे हैं वो एनवायरमेंट को केंद्र में रख करके बनाया जाए ताकि हम एनवायरमेंट को कि, किस तरह से कंजर्व और प्रिजर्व करके चले। जो environmentalism है वो कौन-कौन से की इश्यूज को एड्रेस करता है, यहाँ पर मैंने तीन ही चार की इश्यूज लिखे हैं, बट बहुत सारे, जैसे कि एक क्लाइमेट चेंज है, तो क्लाइमेट चेंज में ग्रीन हाउस गैस इमिशन की बात होती है, global warming की बात हो रही है, कार्बन फुटप्रिंट की बात हो रही है, ये सब बात होती है। पॉल्यूशंस में अगर देखा जाए तो air pollution, water pollution, soil pollution, इन सारी चीजों की बात होती है। साथ में environmentalism जो एक ऐसा वो है मूवमेंट है जिसमें हम डिफॉरेस्टेशन, वाटर डिप्लीशन, डीसर्टिफिकेशन, डीसर्टिफिकेशन मतलब मरुस्थलीकरण कि जो फर्टाइल लैंड्स है वो किस तरह से डेजर्ट में बहुत तेजी से कन्वर्ट हो रही है, तो डीसर्टिफिकेशन, बायोडाइवर्सिटी लॉस, इन सब तमाम मुद्दों को पे हम बात करते हैं। ओके, नेक्स्ट अगर हम सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव देखें तो ecological modernisation suggest that environmental sustainability can be achieved alongside economic progress through technological innovations and environmental justice की बात की जाए तो focuses on how environmental problems disproportionately affected marginalized communities, linking, uh, environmental issues with social inequality. तो सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में हम हमेशा से सोशियोलॉजिकल इश्यूज को लाएँगे कि जो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशंस हो रहे हैं, लाइक वाटर डिप्लीशन हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, है ना, ड्रॉट आ रहा है, फ्लड आ रहा है, तो इन सारी चीजों से जो कम्युनिटी सफर कर रही है उनका सोशियो इकोनॉमिक क्या कंडीशन हो रहा है, वो उन किस तरह से सोशल इनइक्वालिटी सामने हमें दिखाई दे रही है, तमाम तमाम मुद्दे हम इसमें देखते हैं। ठीक है, Challenges क्या है environmentalism के पास कि resistance from industries reliant on fossil fuel और रिसोर्स एक्सप्लो एक्सप्लॉयटेशन। आपको पता है कि जो इन, अ, मतलब अब हम बहुत तेजी से अगर पर्यावरण के बारे में सोच रहे हैं तो उस, इससे हमारे जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, जो हमारा इंडस्ट्रियल ग्रोथ है, जो हमारा डेवलपमेंट है, वो कहीं ना कहीं से बाधित होता है। तो एक ये बहुत बड़ा चैलेंज हमारे सामने होता है कि अगर हम पेड़ों की कटाई कर रहे हैं तो हमारा एनवायरनमेंट बहुत ज्यादा प्रभावी हो रहा, प्रभावित हो रहा है, और अगर हम नहीं कर, मतलब अगर हम उसको नहीं कर रहे हैं तो industrialization, मॉडर्नाइजेशन जैसे प्रोसेस नहीं हो पा रहे हैं, तो इतना बड़ा जो पॉपुलेशन है वो कैसे कोप अप हो पाएगा, है ना। तो ये challenges हमारे सामने आ रहे हैं। Political economic tension in achieving global cooperation, ये आप समझ रहे हैं। पब्लिक अपैथी और lack of awareness in some regions. और सबसे बड़ा तो एक ये फैक्टर है कि बहुत सारे क्षेत्रों में जो है वो अवेयरनेस की बहुत हद तक कमी है। ओके, तो ये सब challenges है environmentalism में। आगे मैं आपको एक चीज और बताऊंगी, Ramachandra Guha जो कि बहुत बड़े हिस्टोरियन भी रहे हैं, एनवायरमेंटलिस्ट भी रहे हैं, इनकी बुक है environmentalism अ ग्लोबल हिस्ट्री। ये देखिए, ये लिखा है मैंने, environmentalism अ ग्लोबल हिस्ट्री। इसमें इन्होंने मतलब, अ, इन्होंने बहुत काम किया है environmentalism में। तो मैं, अ, जब भी आप environmentalism पे क्वेश्चन आए तो आप Ramachandra Guha के जो कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं आप उसको जरूर दीजिएगा। तो Guha argues that environmentalism in dif-, uh, is differ from uh, in, in India differ from western model. Maybe कुछ छूट गया है कि Guha argues that environmentalism is differ in India from western modern model. ये, अ, इस लाइन में मैंने India मिस कर दिया है। तो आप समझिए कि जो गुहा ने बताया उसमें बोला कि जो वेस्टर्न मॉडल है environmentalism का वो अलग है, environmentalism का जो मॉडल है वेस्टर्न कंट्रीज में अलग है और India में अलग है। India में क्या फोकसिंग होता है, अ, प्रिस्टाइन वाइल्डरनेस, ठीक है, ये एक वर्ड है जो, जो गुहा ने यूज किया है कि which focuses on preserving pristine wilderness. अब प्रिस्टाइन वाइल्डरनेस का मतलब क्या है कि refers to the natural environment that are untouched, unspoiled and unaffected by the human activities. कि, आ, India में जो फोकस है, आ, environmentalism का वो प्रिस्टाइन वाइल्डरनेस पे है, मतलब कि <clears throat> जो, जो, जो नेचुरल एनवायरनमेंट है, अ, जो कि अभी तक ह्यूमन इंटरवेंशन से दूर है, मतलब ऐसी चीजें जो जिसके ऊपर ना अर्बनाइजेशन का इफेक्ट हुआ है, ना industrialization का इफेक्ट हुआ है, ना ही कोई ह्यूमन ऑल्टरे-, ऑल्टरेशंस हुए हैं, और प्योर है, एकदम प्योर नेचुरल इकोसिस्टम है, आइडियल नेचर जिसको हम कहते हैं, वो सारी चीजें। ओके, तो Indian environmentalism is rooted in the struggle of marginalized communities such as farmers, tribals who fight to protect their livelihood from the exploitation of natural resources. देखिए क्या है, गुहा बोलते हैं कि जो इंडियन environmentalism है ना, वो किस चीज पे केंद्रित है? वो केंद्रित है मार्जिनलाइज्ड जो कम्युनिटीज है, मतलब ऐसी कम्युनिटीज जो बहुत हाशिए पर चली गई हैं, मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज है जैसे फार्मर्स, ट्राइबल्स, ये जो कि लगातार फाइट कर रहे हैं अपने नेचुरल रिसोर्सेज के एक्सप्लॉयटेशन को बचाने के लिए, क्योंकि आपको पता है कि जो फार्मर्स हैं उनका लाइवलीहुड इसी नेचुरल रिसोर्सेज पे है, जो ट्राइब्स हैं उनका भी नेचुरल रिसोर्सेज पे ही पूरा लाइवलीहुड टिका हुआ है। तो इंडियन environmentalism जो है वो डीप रूटेड है पूरी तरह से मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज के स्ट्रगल पे, है ना। देखिए कितना अच्छा काम है। बल्कि जो वेस्टर्न मॉडल है वो प्रिस्टाइन वाइल्डरनेस पे है, मतलब ऐसा स्थान जहां के ह्यूमन इंटरवेंशन से दूर है, और इंडियन मॉडल ठीक उसके उल्टे पे बेस्ड है, याद रखिएगा। Guha criticize western environmentalism for its elitist approach. Guha का कहना है कि जो वेस्टर्न environmentalism है वो इलीट अप्रोच है। एलीट मतलब कि रिच एंड पुअर वाली बात, जो मार्क्सिस्ट थ्योरी वाली बात होती है। He opposes the concept of deep ecology. ये डीप इकोलॉजी को के कंसेप्ट को पूरी तरह से अपोज करते हैं। डीप इकोलॉजी का कंसेप्ट अभी हमने बताया कि जो ह्यूमन और नेचर का रिलेशनशिप है वो किस तरह से शिफ्ट हो रहा है, इसको ये खारिज करते हैं। Guha calls for a balanced approach to environmentalism which integrates ecological conservation with economic development. Guha हमेशा से ही बैलेंस्ड अप्रोच की बात कर रहे हैं कि हमें बैलेंस फॉर्म में चलना होगा कि किस तरह से हम ecological conservation भी कर सके और साथ में इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी कर सके। पूरा पूरा ecological conservation हो जाएगा तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। प्योर इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ हम लग जाएंगे तो हमारी इकोलॉजी, हमारा अर्थ, हमारा एनवायरनमेंट नहीं बचेगा। तो basically he is talking about the balanced approach of environmentalism. Okay, he highlights the importance of community led initiative. ये हमेशा से समुदाय विशेष जो इनिशिएटिव्स होते हैं, मतलब हमेशा से ये इनका ये कहना है कि कम्युनिटी को बढ़ चढ़ के आना होगा, सिर्फ गवर्नमेंट के भरोसे, सिर्फ गवर्नमेंट की पॉलिसीज के भरोसे अगर हम रह गए तो काम नहीं हो पाएगा। कम्युनिटी लेड इनिशिएटिव होना चाहिए, पार्टिसिपेटरी गवर्नेंस होना चाहिए। जैसे कि माननीय मोदी जी ने जो मतलब माननीय मोदी जी की अगर मेथोडोलॉजी को देखा जाए तो उनकी मेथोडोलॉजी पार्टिसिपेटरी है, है ना। वो हर व्यक्ति को, हर आम व्यक्ति को भी जो पॉलिसीज है उनसे, योजनाएँ जो हैं उनसे जोड़ते हैं। जैसे स्वच्छ भारत अभियान आया तो स्वच्छ भारत अभियान में उन्होंने हर व्यक्ति को उस जुड़ाव किया कि आप सभी स्वच्छ भारत अभियान मिशन में अपना सहयोग प्रदान करें। तो पार्टिसिपेटरी जो गुहा है वो भी पार्टिसिपेटरी गवर्नेंस को ज्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं एंड इक्विटेबल रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन को, कि जो भी हमारे पास रिसोर्सेज है उसका इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन हो सके। Okay, in his book Environmentalism he traces the evolution of environmental thought across the world. और वो अपनी बुक जो environmentalism है उसमें इन्होंने इन्वायरमेंटल थॉट के इवोल्यूशन की बात की कि पूरे वर्ल्ड में इन्वायरमेंटल थॉट का इवोल्यूशन कैसे होता है। मतलब जिन भी लोगों को इन्वायरमेंटल स्टडीज में एक अभिरुचि है वो इस बुक को पढ़ सकते हैं, environmentalism the history of global ऐसे करके। तो उस इसमें आपको पूरा जो environmentalism का या इन्वायरमेंटल थॉट का इवोल्यूशन है अक्रॉस द ग्लोब वो आपको देखने को मिल जाएगा। साथ में इन्होंने माधव गाडगिल के साथ भी एक बुक पे काम किया है, द फिशर्ड लैंड। इस पे भी इन लोगों ने इंडियन एनवायरमेंटल हिस्ट्री पे बात की है कि ह्यूमन नेचर रिलेशनशिप किस तरह रहा तो कॉलोनियल पीरियड में, पोस्ट कॉलोनियल पीरियड में, इस तरह से इन्होंने इसमें बात की है। इनका कंट्रीब्यूशन ये भी आता है environmentalism में। Guha criticizes the unregulated industrialization and urbanization in India. India में जो बहुत तेजी से industrialization आया, अर्बनाइजेशन आया, ये सारे जो प्रोसेस आए ये प्योरली अनरेगुलेटेड थे, मतलब कोई कंट्रोल नहीं था, जैसे मन चाहे तैसे industrialization हुआ, अर्बनाइजेशन हुआ, कोई प्लान तरीके से नहीं हुआ, उसके ये क्रिटिसाइज इन्होंने किया है। His emphasis on Gandhian principles of self-reliance and <clears throat> simplicity reflects his vision for a harmonious relationship between the nature and human. और साथ में ये गांधीयन प्रिंसिपल्स को बहुत सपोर्ट करते हैं कि जिसमें जैसे गांधी के सिद्धांत में सेल्फ रिलायंस मतलब आत्मनिर्भरता एंड सिंप्लिसिटी की बात की गई है। अगर हम सेल्फ रिलायंट एंड सिंप्लिसिटी के के साथ आगे बढ़ते हैं तो डेफिनेटली जो नेचर और ह्यूमन के बीच में रिलेशन है वो हारमोनियस बना रहेगा। तो <clears throat> बेसिकली ये Ramachandra Guha के कॉन्ट्रीब्यूशंस है। तो जब भी आपके टॉपिक में environmentalism आएगा तो आपको environmentalism इस वे में पूरा समझाना होगा कि environmentalism क्या है, उसके की एस्पेक्ट्स क्या है, तो कोर ऑब्जेक्टिव क्या है, फिलोसॉफिकल बेसिस उसका क्या है, हिस्टोरिकल उसका इवोल्यूशंस क्या है, Forms of environmentalism, mainly तीन Forms हम लोगों ने पढ़ा, conservationism, deep ecology and political environmentalism. फिर environmentalism किन किन इश्यूज को एड्रेस करता है तो आपको ये बताना होगा। फिर उसका आपको सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव बना बताना होगा। Challenges आपको environmentalism में क्या है, बेसिकली ये जो industrialization और इकोनॉमिक ग्रोथ और इंफ्रास्ट्रक्चरल ग्रोथ है, ये हमारा मेन चैलेंज है। फिर आप Ramachandra Guha के भी कंट्रीब्यूशन को जरूर देंगे <clears throat> कि गुहा किस तरह से वेस्ट environmentalism के वेस्टर्न मॉडल को और इंडियन मॉडल को सेपरेट बताते हैं। जहां प्रिस्टाइन वाइल्डरनेस की बात होती है, यहाँ पर मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज की बात होती है। ओके, फिर आप किस बताएंगे कि किस तरह से ये डीप इकोलॉजी को अपोज करते हैं, साथ में ये community led initiatives, participatory governance, equitable resources की ये बात करते हैं, और साथ में ये गांधीयन फिलॉसफी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं कि गांधीयन फिलॉसफी से हम चाहे तो एक हारमोनियस रिलेशनशिप बना के रह सकते हैं between the nature and a human. तो आज environmentalism में इतना बहुत है, एनफ है आपके लिए, और फिर हम किसी, अ, नेक्स्ट जो टॉपिक है उससे फिर हम आगे बढ़ेंगे। Till then bye bye, take care.